साधना की परिधि क्या है, केंद्र क्या है और मंजिल क्या है। पहले आओ जानते हैं साधना क्या है। स्वयं को देहातीत जानना साधना है, अर्थात मैं देह नहीं हूँ, मेरा होना देह के पार है, यह साधना है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि देह से तादाद में तोड़ना साधना है, जिसके लिए अष्टावक्र जनक से कहते हैं, देह हूँ मैं नहीं, देह मेरी नहीं, हे जनक जिसने जाना है योगी वही। अन्यत्र अष्टावक्र कहते हैं, देह से तोड़ो तादाद में और देख लो, तुम अभी से सुखी शांत हो मुक्त हो। लोग पूछते हैं कैसे सुखी हो, कैसे शांत हो, बस देह से तादाद में तोड़ो और समय नहीं लगता है। जैसे ही तादाद में देह से टूटा और फिर देखो तुम सुखी हो गए, तुम शांत हो गए। जिसके लिए आ, ऐसा भी कहा जा सकता है कि स्वयं को आत्मस्वरूप जानना साधना है, कि मैं आत्मा हूँ, इसको जानना साधना है। हज़रत इकबाल कहते हैं, ज़िंदगी भर तो हुई गुफ्तगू गैरों से, मगर आज तक हमसे हमारी न मुलाकात हुई। लोगों से मुलाकातें करते रहते हैं, लोगों से बातचीत करते रहते हैं, लेकिन स्वयं से मुलाकात नहीं होती। बिना स्वयं से मुलाकात किए हम विदा हो जाते हैं। अन्यत्र इकबाल साहब कहते हैं, ढूंढता फिरता हूँ मैं इकबाल अपने आप को, आप ही गोया मुसाफिर आप ही मंजिल हूँ मैं। मैं ढूंढता हूँ, ढूंढ किसको ढूंढता हूँ? स्वयं को ढूंढता हूँ। मैं स्वयं ही खोजने वाला हूँ और स्वयं ही मंजिल भी हूँ। अष्टावक्र इस बात को बहुत सुंदर ढंग से अन्यत्र कह रहे हैं कि एको विशुद्ध बोध हो हम, मैं विशुद्ध बोध हूँ, मैं चैतन्य हूँ, मैं चिन्मय हूँ। इति निश्चय वहनिना, इसको निश्चय की आग बना लो। प्रज्वालया अज्ञान गहनम वीत शोको सुखी भवा, और इस निश्चय की आग से अज्ञान के जंगल को जला दो, फिर शोक से मुक्त हो जाओ, सुखी हो जाओ। लेकिन इसको जानना जानना कैसे संभव है? कैसे देह से तादाद में टूटेगा? कैसे स्वयं को हम आत्मा जानेंगे? तो इसके लिए इसकी जानने की जो विधि है वह ध्यान है, नाद श्रवण है, समाधि है और योग है। ये चार तरह से ही हम साधना के पथ पर चल सकते हैं। तो क्या है? पहला हमने कहा ध्यान, दूसरा कहा नाद श्रवण, तीसरा कहा समाधि, चौथा कहा योग। तो आओ इन चारों को एक एक करके जानते हैं। तो निराकार के प्रति जागना ध्यान है। भीतर आंख बंद करोगे तो शून्य आकाश दिखता है, तो उसको निरंतर देखते रहना, उसके प्रति जागना, इसको ध्यान कहते हैं। नाद श्रवण क्या है? हमारी आत्मा में ओंकार का संगीत, अनाहत नाद का संगीत गूंज रहा है, तो उसको निर्विचार होकर के जब श्रवण करते हैं तो उसका नाम नाद श्रवण है। फिर समाधि क्या है? जब अंतर आकाश जो भीतर देखोगे, शुरू में तो लगेगा कि टू डायमेंशनल है, बाद में देखोगे कि ये थ्री डायमेंशनल है, अंतर आकाश की गहराई भी है, तो उस अंतर आकाश में डुबकी लगाना समाधि है। जैसे तुम नदी के तट पर खड़े हो और नदी की सतह को देख रहे हो, तो इसको कह सकते हो ध्यान। वो निराकार की नदी बह रही, फिर नदी में तुम प्रवेश किए और फिर उसमें डुबकी तुमने लगा लिया। तो ऐसे ही जब इस अंतर आकाश की नदी में डुबकी लगा लेते हो तो इसका नाम समाधि है। और फिर योग क्या है? स्वयं को आत्मा जान करके, अर्थात साक्षी रह करके जीना योग है। तो इन चार तरह से साधना के पथ पर चल सकते हो। तो मौलिक योग सात हैं। जैसे हमारी चेतना में सात चक्र हैं, ऐसे ही एक एक चक्र से जुड़ा हुआ योग है। उस सात योग क्या है? कर्मयोग, तंत्र योग, हठ योग, भक्ति योग, ज्ञान योग, ध्यान योग और सांख्य योग। ये सात मौलिक योग है। फिर अपना इनमें से दो तीन की सिनर्जी करके अलग अलग प्रकार के योग बन जाते हैं। तो ये साधना के मूलभूत तत्व। जब इतनी साधना कर लेते हो तो साधना, अब अग्रिम साधना, अब एडवांस साधना की बात कर रहे हैं कि ब्रह्म को जानना साधना है। कि ब्रह्म को जानते, पहले आत्मा को जान लिया, अब ब्रह्म को जाना, और फिर आत्मा और ब्रह्म के संबंध को जानते हैं, ये भी साधना का जो अग्रिम या एडवांस पथ है। तो आत्मा और ब्रह्म के संबंध को जानना, जब ये जान लिया, अब साधना का शिखर आ रहा है। क्या आ रहा है? ब्रह्म के प्रेम में जीना, ये भक्ति की साधना है। तो भक्ति साधना का शिखर है, ऐसा कह सकते हो। अब तुम्हारे प्रश्न पर आते हैं कि साधना की परिधि क्या है, साधना का केंद्र क्या है और साधना की मंजिल क्या है। तो साधना की परिधि प्रज्ञा है, विवेक है, समझ है।
क्या है प्रज्ञा? कि संसार में जीने की कला प्रज्ञा है। कैसे संसार में, क्यों इसी संसार में, ये बहिर्जगत में हमको जीना है, तो इसमें जीने की कला का नाम प्रज्ञा है। ऐसा भी कह सकते हो कि सतोगु सतोगुणी होने की यात्रा प्रज्ञा है। सामान्यतः हम जो जन्म लेते हैं तो रजस गुण लेकर के पैदा होते हैं अथवा तमस गुण लेकर के। रजस गुण वे लोग हैं जो कर्मठ हैं, तमस गुणी वे हैं जो आलसी प्रकृति के लोग हैं। इसको आनंद प्रज्ञा में हम तुमको बताते हैं ए ग्रुप और बी ग्रुप के लोग, अर्थात मैं सही हूँ, ये ए ग्रुप रजस प्रवृत्ति के लोग हैं जो डोमिनेट करते हैं, जो अपने को जस्टिफाई सिद्ध करते रहते हैं, ये रजस हुआ। और तमस ग्रुप के लोग क्या हैं, वे दूसरे को गलत ही समझते हैं और तर्क भी करते हैं दूसरा गलत कैसे। तो ये तो हम जन्म से लेकर के, जैसे पुरुष और स्त्री हैं, ऐसे ही हम जन्म से रजस और तमस लेते हैं। लेकिन प्रज्ञा के द्वारा हम तीसरे गुण में प्रवेश करते हैं जिसको सतोगुणी कहा गया, अर्थात बेस्ट ऑफ the two. रजस के जो अच्छे गुण हैं, जैसे वे लोग कर्मठ होते हैं, प्रेमल होते हैं, और तमस के भी जो अच्छे गुण हैं, जैसे वे सिस्टमेटिक होते हैं, एकांत प्रिय होते हैं, तो उनके जो अच्छे गुण होते हैं, दोनों के अच्छे गुणों को अपनाकर हम अपने व्यक्तित्व का विकास करते हैं, उसको सतोगुणी कहा जाता है। तो ये केवल प्रज्ञा के द्वारा ही संभव है। जैसे Oshodhara में बयालीस प्रज्ञा प्रोग्राम है, ताकि जो सतोगुणी लोग हैं वही सहज योग के मार्ग पर चल सकते हैं, जो कि Oshodhara का मार्ग है और अधिकांश संतों का मार्ग है। यही गीता मत है, यही गुरुमत है, यही संत मत है, लेकिन वो सतोगुणियों का मार्ग है जो प्रज्ञा से ही संभव है। और तब इसी ऐसे ही लोगों के लिए कृष्ण कहते हैं योगा कर्मसु कौशलम। योग जो है वो कुशलतापूर्वक जीवन जीने का विधि की विधा है। अब ये है साधना की परिधि। अब साधना का केंद्र क्या है? पूछते हो साधना का केंद्र क्या है? तो साधना का केंद्र आत्मज्ञान है। ये स्वयं को आत्मा जानना और आत्मा के रूप में जीना, साक्षी होकर जीना, तथाता होकर के जीना, आत्मज्ञान में जीना, तो ये है साधना का केंद्र। और फिर तुमने पूछा है कि साधना की मंजिल क्या है, तो साधना की मंजिल ब्रह्म ज्ञान है। फिर से बता दें, साधना की परिधि प्रज्ञा है, विवेक है, सुमति है, और साधना का केंद्र आत्मज्ञान है। और साधना की मंजिल क्या है? साधना की मंजिल ब्रह्म ज्ञान है। इसलिए शंकराचार्य बड़ी प्यारी बात कहते हैं, उत्तमो ब्रह्म सद्भाव। सबसे उत्तम साधना है ब्रह्म ज्ञान।
स्वयं ब्रह्म भाव में जीना, अर्थात कि अयम आत्मा ब्रह्म, ये आत्मा ही ब्रह्म है, तो हम आत्मा है और ब्रह्म के अंश हैं, या ब्रह्म हमारा ही विस्तार है। और इस तरह ब्रह्म के प्रेम में जीना, ये इसको कहते हैं ब्रह्म भाव में जीना। उत्तमो ब्रह्म सद्भाव, सबसे उत्तम साधना है ब्रह्म के याद में जीना, ब्रह्म के प्रेम में जीना। और ध्यान भावशु मध्यमा, और ध्यान क्या है? ये मध्यम कोटि की साधना है जिसे हम जानते हैं आत्मा है, जो हमने कहा ना केंद्र में, मध्य में। और कहते हैं उत्तमो ब्रह्म सद्भाव ध्यान भावशु मध्यमा स्तुति जप अधमो भावो बहिर्पूजा धमा धमा। ये जो बाहर पूजा पाठ करते हो ये नर्सरी के जी की बात हो गई, और स्तुति जप करते हो तो थोड़ा चलो मिडिल स्कूल की बात हो गई, लेकिन ध्यान भाव हाई स्कूल की बात हो गई, और ब्रह्म भाव का मतलब हुआ अब तुम कॉलेज में चले गए। तो इस तरह से साधना की परिधि प्रज्ञा है, साधना का केंद्र आत्मज्ञान है, और साधना की मंजिल जो है वो ब्रह्म ज्ञान है, ब्रह्म भाव में जीना है। तो आज के सत्संग को यहीं विराम देते हैं। हरिओम तत्सत।
नॉलेज।